हेलो बच्चों, welcome. बच्चों, जैसा कि आप जानते हो कि हम बोर एटॉमिक मॉडल पढ़ रहे थे और कल हमने डिस्कस किया कि इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो ग्राउंड स्टेट से जंप करके एक्साइटेड स्टेट में जाते हैं। भाई अगर इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट में है तो वो एब्जॉर्ब करेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को, एब्जॉर्ब करके जाएगा एक्साइटेड स्टेट में। यहाँ पे लाइफ टाइम जो है वो कम होता है ten raise to power minus eight second और फिर जंप करके वो वापस आ जाता है अपनी ग्राउंड स्टेट में। तो यहाँ पे जब ये काम चल रहा था तो उसी वक्त एक साइंटिस्ट थे प्लैंक्स, उन्होंने कहा कि ये जो जब इलेक्ट्रॉन एनर्जी को एब्जॉर्ब करके ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाता है तो वो जो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, वो उन्होंने फार्मूला दिया कि वो एनर्जी जो होती है जो वो एब्जॉर्ब करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, उसका फार्मूला क्या है, E is directly proportional to mu. ठीक है, समझना है आपने कि इलेक्ट्रॉन, मान लो ये इलेक्ट्रॉन था जो मैंने आपको बताया कि ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में गया, तो ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इसने एब्जॉर्ब की, इसकी एनर्जी जो थी, प्लैंक्स ने बताया कि इसकी एनर्जी जो है is directly proportional to mu. Mu बोले तो क्या होता है, फ्रीक्वेंसी। म्यू क्या होता है बच्चे, फ्रीक्वेंसी। कि अगर उस रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो it means उसकी एनर्जी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। अगर फ्रीक्वेंसी कम होगी तो उसकी एनर्जी भी क्या होगी, कम होगी। ये रिलेशन आपको याद रखनी है। फिर जब हम इस कांस्टेंट को, इस प्रोपोर्शनलिटी को हटाएंगे, कांस्टेंट आएगा, तो प्लैंक्स ने अपना ही कांस्टेंट दिया H mu, where H is the Planck's constant. और इस प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू क्या थी, वो वैल्यू मैं आपको बताऊंगा, सेंड करूंगा। तो ये वाली इक्वेशन दी प्लैंक्स ने कि जब इलेक्ट्रॉन एनर्जी को एब्जॉर्ब करके जंप करता है तो वो जो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है कि अगर फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो एनर्जी भी ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा, अगर फ्रीक्वेंसी कम है तो एनर्जी भी कम एब्जॉर्ब करेगा। फिर क्या होता है, ये आपको याद रखना है, फिज़िक्स में आप पढ़ोगे भी कि म्यू जो होता है, फ्रीक्वेंसी जो होती है, इसका और वेवलेंथ का आपस में इन्वर्स रिलेशन होता है। मींस जब फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो वेवलेंथ क्या होगी? कम होगी। जब वेवलेंथ ज़्यादा होगी तो फ्रीक्वेंसी सॉरी जब फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी तो वेवलेंथ क्या होगी? कम होगी। इन दोनों का इन्वर्स रिलेशन है आपस में। तो it means क्या हुआ कि एक इलेक्ट्रॉन को एक्साइट होने के लिए ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाने के लिए इस रिलेशन के थ्रू हमें क्या पता चलता है कि उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए। अब अब फ्रीक्वेंसी अगर ज़्यादा होनी चाहिए तो it means उसकी वेवलेंथ क्या होनी चाहिए? वेवलेंथ कम होनी चाहिए। वेवलेंथ क्यों? क्योंकि फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का आपस में इन्वर्स रिलेशन है। इन्वर्स रिलेशन होने की वजह से इलेक्ट्रॉन को ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में जाने के लिए प्लैंक्स ने बताया कि उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए। अब फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होनी चाहिए तो it means उसकी वेवलेंथ कम होनी चाहिए। कम वेवलेंथ वाली radiations means electromagnetic radiations electrons को ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में एक्साइट करेंगी, या हम ये कह सकते हैं कि ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो है वो ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में इलेक्ट्रॉन को जंप करवा सकती है। दूसरी चीज़ ये आपको याद रखनी है कि मान लो ये ग्राउंड स्टेट है, इस एंगल से देखो, ये न्यूक्लियस है, ये पहली शेल है, ये दूसरा शेल है, ये तीसरा शेल है, ये चौथा शेल है। इलेक्ट्रॉन अब अगर यहाँ था तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जंप करके कहाँ गया? एक्साइटेड स्टेट में। वो किसी में भी जा सकता है, यहाँ पे भी जा सकता है, यहाँ पे भी जा सकता है, ठीक है। अब इनके लिए क्या है कि ये वाली स्टेट जो फर्स्ट है ये ग्राउंड स्टेट है, और ये वाली जो ऊपर वाली ये तीन स्टेट हैं ये क्या है? ये एक्साइटेड स्टेट है, ठीक है। लेकिन अगर केस ये हो कि इलेक्ट्रॉन्स यहाँ हो और यहाँ से जंप करे, यहाँ से वो यहाँ पे भी जा सकता है और यहाँ से यहाँ पे भी जा सकता है, तो इस केस में जो सेकंड शेल है ये ग्राउंड स्टेट है और ये थर्ड और फोर्थ क्या है? एक्साइटेड स्टेट है, एंड सो ऑन। यही है। अगर मान लो तीसरे से एक्साइट हो रहा है तो फिर तीसरा ग्राउंड स्टेट है और चौथा क्या है? एक्साइटेड स्टेट है। जहाँ से एक्साइट हो रहा है वो ग्राउंड स्टेट होती है। तो ये चीज़ मैं क्यों आपको बता रहा हूँ, क्योंकि हमने हमने नहीं बल्कि बोर ने क्या किया कि हाइड्रोजन एटम का स्पेक्ट्रा जो है वो स्टडी किया। कैसे स्टडी किया? बोर साहब ने क्या किया कि हाइड्रोजन गैस का any given sample of hydrogen gas get gas contains a large number of molecules. When such a sample of is heated to a high temperature an electric Discharge is passed, the hydrogen molecule splits into hydrogen atom. The electrons in different hydrogen atoms absorbs different amount of energies and are excited to different energy levels. Since the lifetime of electrons in these excited state is very small, they return to some lower energy level. तो वो लोअर एनर्जी लेवल पे कहते हैं or to the ground state or one or more jump. अब समझना है क्या करता है बोर साहब, क्या करते हैं कि एक डिस्चार्ज ट्यूब लेते हैं, उस डिस्चार्ज ट्यूब में बहुत हाइड्रोजन गैस को फिल कर देते हैं। अब हाइड्रोजन गैस किस फॉर्म में होती है? एच टू फॉर्म में, याद रखना है। एच टू फॉर्म में हाइड्रोजन गैस होती है। तो बोर साहब क्या करते हैं, इस डिस्चार्ज ट्यूब को हीट करते हैं। इसको हीट कैसे करते हैं, इसका टेम्परेचर इंक्रीज़ करते हैं और टेम्परेचर इंक्रीज़ करने के बाद इसको इसमें इलेक्ट्रिक करंट को पास कर देते हैं, क्योंकि इसको बैटरी के साथ कनेक्ट करके। जब इसको कनेक्ट करते हैं तो होता क्या है, ये एच टू जो है ये इस फॉर्म में है, हाइड्रोजन गैस इस फॉर्म में होती है एच टू की फॉर्म में, लेकिन जब हम इसको टेम्परेचर देंगे और इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे तो ये टूट जाएगा। ठीक है, ये इन दोनों के बीच में बॉन्ड टूट जाएगा। अब ये इस फॉर्म में हो जाएगा कि एक हाइड्रोजन ये इसका अपना इलेक्ट्रॉन और ये दूसरा हाइड्रोजन इसका दूसरा इलेक्ट्रॉन। ऐसे ही इस ट्यूब के अंदर बहुत सारे एच टू मॉलिक्यूल्स थे, तो अब इस डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर बहुत सारे हाइड्रोजन जिनके पास हाइड्रोजन एटम हो गए, जिनके पास अपना अपना एक एक इलेक्ट्रॉन है। अपना एक एक इलेक्ट्रॉन होने की वजह से अब ये जो हाइड्रोजन है ये ज, इस, इसका जो ये इलेक्ट्रॉन है ये जितनी एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, मान लो ये हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन है, शेल्स तो बहुत सारे हैं, हम एक एच की बात कर रहे हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन जो है अगर ज़्यादा एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा तो यहाँ पे पहुँच जाएगा जंप करके, कम उससे कम एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा तो यहाँ पे पहुँच जाएगा, उससे कम करेगा तो यहाँ पे पहुँच जाएगा। तो इस बेसिस पे जब उन्होंने स्टडी की और एक मशीन होती है स्पेक्ट्रोमीटर, उससे देखा तो बोर साहब को क्या मिलता है, एक spectrum मिलता है, जिस स्पेक्ट्रम वो spectrum इस टाइप का मिलता है कि उसमें वो बहुत सारी लाइंस देखते हैं, बहुत सारी लाइंस इस टाइप की देखते हैं। उस spectrum जो उन्हें ऑब्टेन्ड होता है उस spectrum का नाम वो देते हैं लाइन spectrum के, क्योंकि उस spectrum में उन्हें बहुत सारी लाइंस मिली। ठीक है, वो लाइंस की ये बात फिर ख़त्म होगी कि उन्हें बहुत सारी लाइंस मिली। उसके बाद क्या होता है कि बहुत सारे साइंटिस्ट आते हैं, वो हर एक लाइंस की स्टडी करते हैं।
हर एक लाइन की स्टडी करते हैं, वो ये वाली स्टडी है कि देखो जैसे ये एन वन है, एन वन मीन्स ये पहला शेल है, ये दूसरा शेल है, ये तीसरा शेल है, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठवां एंड सो ऑन। तो ये कह रहे हैं कि अगर इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ से जंप कर रहा है, यहाँ से जंप करके वो इस वाले लेवल में गया तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन रिवर्ट होके यहाँ तक आया। अगर उससे नीचे वाले में है तो वो यहाँ से यहाँ तक आएगा, अगर उससे नीचे वाले में है तो यहाँ तक आएगा। मीन्स अगर एन वन तक आ रहा है तो ये जो लाइन ऑब्टेंड हुई, इन लाइन की स्टडी की एक साइंटिस्ट ने, उनका नाम था लेमेन, और उन्होंने इस सीरीज़ का नाम क्या रखा, लेमेन सीरीज़ रखा। दूसरी जो लाइंस ऑब्टेंड हो रही थी उस spectrum में मिली, वो ये वाली लाइन थी। ये लाइन जो थी उस उनके लिए ग्राउंड स्टेट जो था वो एन टू था। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि इलेक्ट्रॉन जहाँ से एक्साइट होगा वो उसकी ग्राउंड स्टेट होगी, तो वो ये वाला था। तो ये वाली जो लाइन ऑब्टेंड हुई, ये वाली नीचे नहीं, यहाँ तक नहीं आई। क्यों? क्योंकि इनकी ग्राउंड स्टेट ही यहाँ तक थी। तो ये वाले इलेक्ट्रॉन या जब यहाँ पे जंप करके गए तो यहाँ पे ये इतनी लाइंस क्यों आई हुई हैं कि अगर तो इलेक्ट्रॉन यहाँ गया तो यहाँ से वो यहाँ आएगा, अगर यहाँ गया यहाँ से यहाँ आएगा, अगर इस वाली में गया तो यहाँ आएगा, अगर इस वाले में गया तो यहाँ आएगा, इस वाले में गया तो यहाँ आएगा। तो ये वाली सीरीज़ जो ऑब्टेंड हुई उसे बाल्मर कहा। ऐसे ही ये तीसरी से अगर स्टार्ट होता है तो वो पाश्चन थी, उसको पाश्चन ने स्टडी किया, इसको ब्रैकेट ने किया और इसको पी फंड ने किया। तो इस तरीके से ये हाइड्रोजन का spectrum जो है वो ऑब्टेंड होता है और उसको डिफरेंट साइंटिस्ट जो है वो उसकी स्टडी करते हैं। ये मैं आपको भेज रहा हूँ और ये आप अच्छे से देखेंगे। अब क्या है कि हर एक के बारे में यहाँ डिटेल में लिखा हुआ है कि सबसे पहले सीरीज़ जो थी वो लेमेन सीरीज़ थी, जो सबसे पहली सीरीज़ थी उसमें क्या कहता है कि when the electrons jumps from energy level higher than N one, कि N one jumps from energy level higher than N one, के पहले शेल से जो है इलेक्ट्रॉन्स जंप करता है कहाँ पे, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में, फिफ्थ में एंड सो ऑन, मतलब किसी में भी अगर जंप करता है तो उस वो जो लाइंस ऑब्टेंड हुई उनकी स्टडी लेमेन ने की और उस सीरीज़ का नाम क्या रखा, लेमेन सीरीज़ रखा। और ये वाली जो फॉल करती हैं ये अल्ट्रावायलेट रीजन में फॉल करती हैं। ये रीजन क्या होते हैं, ये spectrum के वैल्यू के बेस पे रीजन होते हैं कि अल्ट्रावायलेट का कौन सा रीजन है, इंफ्रारेड का कौन सा रीजन है, जो रेडिएशंस इमिट होती हैं उनकी फ्रीक्वेंसी कितनी है और वेवलेंथ कितनी है। उस फ्रीक्वेंसी, अब हर एक रीजन की वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी अपनी अपनी होती है, तो जो रेडिएशंस इमिट होगी वो कितनी फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ इमिट कर रही है, वो उस अगर उनकी वैल्यू जो है वो इस रीजन में फॉल कर रही है अल्ट्रावायलेट के रीजन में, तो it means वो अल्ट्रावायलेट रीजन में फॉल कर रही थी। ऐसे ही सेकंड लाइन के बारे में बताया है कि बाल्मर सीरीज, बाल्मर सीरीज में क्या है कि ये इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा है कहाँ, jumps from third fourth fifth से जंप कर रहा है सेकंड एनर्जी लेवल पे। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन इसमें जो ग्राउंड स्टेट है वो n is equal to two है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जहाँ से इलेक्ट्रॉन जंप करेगा वही उसकी ग्राउंड स्टेट है। तो पाँचवें, छठे, छवें, सातवें, आठवें जो भी लेवल होगी उससे इलेक्ट्रॉन जो है वो जंप करके कहाँ पे आएगा, सेकंड लेवल पे ही आएगा, क्योंकि सेकंड से गया है। तो ये वाली जो सीरीज़ थी वो बाल्मर सीरीज़ थी। ऐसे ही पाश्चन सीरीज़ में जो था वो n is equal to third था, इसमें तीसरा शेल जो था वो ग्राउंड स्टेट थी, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो ऊपर वाले शेल से वापस कहाँ आएगा, तीसरे शेल में। तो सेम केस जो है वो ब्रैकेट के साथ था और फिर पी फंड के साथ था। इन नोट्स को आप अच्छे से पढ़ें और फिर कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे पूछ सकते हैं। फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो क्वांटम मैकेनिक्स जो है वो इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है वो स्टार्ट करेंगे। Thank you.